नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम बात करेंगे आपके पैर के जो अंगूठा है उसका ठीक पास वाली उंगली अगर लंबी हो तो इसका क्या मतलब होता है, अगर दोनों बराबर हो तब इसका क्या मतलब होता है, और अगर छोटी हो अंगूठे के पास वाली उंगली अंगूठे से तब इसका मतलब क्या होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पैर का अंगूठा और उसके पास वाली जो उंगली हो, अगर दोनों बराबर हो तो ऐसा व्यक्ति सुख, समृद्धि और पैसे वाला होता है, यानी दोनों बिल्कुल बराबर। और ऐसे लोगों को स्त्री सुख भी मिलता है और स्त्री से लाभ भी होता है, साथ ही संतान और परिवार के तरफ से भी सुखी होता है। वैसे ये बहुत कम लोगों के होते हैं जिनके दोनों बराबर होते हैं। अगर आपका पैर का अंगूठा बड़ा है और उसके पास वाली उंगली छोटी हो तब क्या होता है? तब ऐसे लोग दूसरों की बातों में जल्दी आ जाते हैं और दूसरों के बात मानने वाले होते हैं। लेकिन अंगूठे के पास वाली उंगली अगर पैर के बीच वाली उंगली से छोटी हो तो क्या होता है? यानी तीन नंबर की जो उंगली है वो लंबी हो जाए और दो नंबर वाली उंगली छोटी हो जाए, तब ऐसे में ऐसे लोगों की पत्नी गरीब परिवार से होती है। और अगर पास वाली उंगली बड़ी हो तब तब इंसान को स्त्री सुख ज़्यादा मिलता है और पत्नी बचत करने वाली होती है, पैसे कमाने वाली होती है। अब आप कहेंगे मेरा तो बड़ा है पर पत्नी तो कमाती नहीं। एक बार उन्हें आज़ाद तो कीजिए, फिर देखिए कि कैसे आपके जीवन में खुशियाँ घोल देती है। और पैर की उंगलियों से आप ये भी जान सकते हैं आपकी लव मैरिज होगी या अरेंज। पहचानेंगे कैसे? आप अच्छे से पैर वैर धो के बैठिए आराम से। उसके बाद आप अपने पैरों के अंगूठे से थोड़ी छोटी है या फिर बराबर है आपकी पास वाली उंगली, ये देखिए। अगर आपके पैर के अंगूठे से बगल वाली जो उंगली है छोटी है या बराबर है तो अरेंज मैरिज होने की चांस ज़्यादा होते हैं। और अगर आपका पैर का जो अंगूठा के पास वाली उंगली है, अगर आपका वो लंबा है तब यहाँ पर आप चाहें तो आप लव मैरिज कर सकते हैं और सफल भी होगा, क्योंकि जब अंगूठे के पास वाली उंगली अंगूठे से बड़ी होती है तब लव मैरिज होने की संभावना बनती है। और ये आपकी इच्छा पर है कि आपको लव मैरिज करनी है या अरेंज मैरिज, पर अगर ऐसा है तो आप कर सकते हैं, आप सफल भी होंगे।
वैसे तो दुनिया में कई लोग हैं जो सामान्य नहीं हैं, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें असामान्य भी बनाती है। कहा जाता है अगर किसी महिला की दूसरी उंगली यानी अंगूठे के पास वाली उंगली बड़ी होती है तो वह महिला अपने पति से बहुत प्यार करती है और अपना सब कुछ उनके लिए ही लुटा देती है, लेकिन वह कभी अपने प्यार का इजहार नहीं करती। और जिन लोगों के पैर की दूसरी उंगली बड़ी होती है स्वभाव से थोड़े गुस्से वाले होते हैं, लेकिन गुस्सा अपना जाहिर भी नहीं करते, क्योंकि ऐसे लोग अच्छे और शांत दिल के भी माने जाते हैं। लंबी उंगली ये भी बताता है कि उनके जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी पहले यानी कि जीवन के पहले पड़ाव में आती है, लेकिन धीरे-धीरे वो कामयाब हो जाते हैं। यानी इनका जो लाइफ का प्रथम भाग है उसमें थोड़ा परेशानी और बाद में बहुत अच्छी लाइफ जीते हैं। अगर आपके पैर की दूसरी उंगली बड़ी है तो ऐसे लोग कैसे भी कलर के हो, रंग मायने नहीं रखता, लेकिन इनका आकर्षण बहुत होता है, लोग इनके तरफ खींचे आते हैं। आपका जिस तरह से हाथ आपके भाग्य के बारे में बताता है, उसी प्रकार आपके पैरों की बनावट, पैरों का शेप जिसको कहते हैं, आपके बारे में बहुत हद तक बता सकता है। क्योंकि देखिए, हर किसी के पैर एक समान भी नहीं होते और उनकी उंगलियां भी एक तरह की नहीं होती, बल्कि हर किसी का अलग-अलग तरीके का पैर होता है, उनकी उंगलियां होती हैं और उन उंगलियों का, पैरों के बनावट का आपके भाग्य पर बहुत ज़्यादा असर भी पड़ता है। तो जिस तरह से आपके हाथ से आपके भाग्य के बारे में जाना जाता है, उसी प्रकार पैरों से भी। पैर का आकार आपके व्यक्तित्व के बहुत सारे राज खोलता है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं जिसको हम कहते हैं रोमन फुट। रोमन फुट का मतलब होता है, आप अधिकतर आपने देखा होगा पैर, पैर का शेप ऐसा ही होता है, क्योंकि सभी उंगलियां लगभग एक ही अनुपात में होती है और एकदम से सीधी होती है, टेढ़ा ओढ़ा नहीं होता उंगली। अंगूठा सबसे बड़ा होता है और ऐसे पैर वाले लोग बहुत ही सामाजिक होते हैं, घूमने फिरने के शौकीन होते हैं, बिंदास मिजाज वाले होते हैं, एकदम से बिंदास नेचर के। इनका व्यक्तित्व जो होता है ना, बहुत ही ज़्यादा जादुई होता है, करिश्माई होता है और ये अच्छा बोलते हैं। अगर ये बिजनेसमैन है तो बहुत तरक्की करते हैं, ये बिजनेस माइंडेड होते भी हैं। बहुत सारे लोगों का चौकोर होता है पैर, पैरों की उंगलियां एकदम से एक सीधी आयत में, अगर रेखा आप वहाँ पे रख दें किसी चीज़ को तो सारी उंगलियां एक समान हो जाती हैं।
तो ऐसी उंगलियों वाले जो लोग होते हैं, पैरों की उंगलियां अगर इस तरह की सारी उंगली की सारी उंगली एक ही बराबर, तो ऐसे लोग शांत स्वभाव के होते हैं और कोई भी डिसीजन घबराहट में नहीं लेते, बल्कि सोच समझ कर निर्णय लेते हैं और साथ ही भरोसेमंद इंसान होते हैं, एकदम से व्यवहारिक, ठंडे मिजाज के, शांत, और ये सबका मन मोहना भी जानते हैं, यानी दिलों पर राज करते हैं ऐसे लोग। एक ऐसा भी पैर होता है, एक दूसरी टाइप है कि आपके पैर की जो दूसरी उंगली है वो अंगूठे से बड़ी होती है और बाकी की उंगली उससे छोटी, तो दूसरी उंगली सबसे बड़ी। और ऐसी बनावट वाले लोग बड़े ही उत्साही होते हैं, भाग्यवान होते हैं। ये जिस भी घर में रहते हैं, जहाँ भी इनके जैसे अपने जो इनका कुनवा होता है, अपने लोग होते हैं, उनमें सबसे आगे ये रहते हैं। जिनकी पैर की उंगली सेकेंड उंगली सबसे लंबी होती है और ये प्रेरणा के स्रोत होते हैं, प्रेरणादायक होते हैं। ऐसे लोग अधिकतर कलाकार होते हैं, अच्छा बोलते हैं। वैसे अगर आपकी पैरों की उंगलियां एक दूसरे से काफ़ी सटी है, अंगूठा सबसे लंबा है और ऐसे लोग अपनी प्राइवेसी से समझौता नहीं करते। अगर सबसे लंबा अंगूठा है, बाकी एक लाइन में सारी उंगलियां आ जा रही है, तो ऐसे लोग अपनी जो इनकी पर्सनल स्पेस होती है इससे समझौता नहीं करते और हर बात को गुप्त रखते हैं, सीक्रेट रखते हैं। इनका मूड भी थोड़ा स्विंग करते रहता है। एक पल में एकदम से छोटी-छोटी बात में खुश हो जाएंगे और दूसरे पल में छोटी-छोटी बातें इनको चुभ भी जाती है। ऐसे भी होते हैं। अब अगर हम एक और तरह के पैर की बात करें तो एक अलग होता है पैर, जैसे कि अगर आपकी पैर की सबसे छोटी उंगली बाकी उंगलियों से आप अलग नहीं कर पाते हैं, यानी सब में सभी सब सटी हुई है, एकदम से अंदर की ओर चिपकी हुई, तो ऐसे लोग जो होते हैं ना, सुरक्षित महसूस करना चाहते हैं, इनको लगता है असुरक्षा की भावना है। ये बहुत ही, हालांकि दूसरों के मामलों में भरोसेमंद होते हैं, वफादार होते हैं और खुद भी चाहते हैं कि किसी का साथ मिले। ये बेहतर कैंपियन साबित होते हैं, यानी इनका साथ अगर आपको मिल जाए तो ये लोग आपको सपोर्ट खूब करेंगे, धोखा नहीं देंगे। जो लोग अपनी सबसे पैर की जो सबसे छोटी उंगली है उनको अलग नहीं कर पाते हैं, अपने जीवन में इनको बदलाव नहीं होता है पसंद। ये रूटीन और व्यवस्थित जीवन इन्हें नाखुश कर देता है। इसलिए ये लोग बहुत ही ज़्यादा घूमने फिरने के शौकीन, कई बार ये जल्दी किसी चीज़ से बोर भी हो जाते हैं। और ऐसे लोग को आप क्या जानते हैं कि आप जैसे कि देखिए, बहुत बार क्या होता है, एकदम से अंगूठा लंबा है, बाकी सारी उंगलियां एकदम तिरछा होके एकदम सारी की सारी छोटी है, तो ऐसा अंगूठा तर्जनी उंगली की ओर झुकता है, तो इस बात का सूचक है कि आप हमेशा जल्दी में रहते हैं। जल्दी की वजह कई बार आपको परेशानी में भी डाल देता है।
लेकिन अगर पैर की उंगलियों का झुकाव अंगूठे की तरफ हो, उल्टा हो जाए, अगर आपकी उंगलियां, बाकी की जो उंगलियां हैं आपके अंगूठे की ओर झुकती प्रतीत हो, तो ऐसा व्यक्ति कभी भी अपने पास्ट या अतीत से बाहर ही नहीं निकल पाता। हमेशा पीछे की चीज़ों को पकड़े रहता है, पुरानी यादों में जकड़े रहता है, मूव ऑन जल्दी नहीं कर पाता ऐसे लोग। आपका कैसा है पैर, ये आप हमें ज़रूर बताइए।
धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।